तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है crime tak की कहानी के इस एपिसोड में। उम्मीद है पूरी फैमिली अच्छी होगी, अपना ख्याल रख रही होगी। आज की कहानी सुनाऊं उससे पहले एक बार फिर आपको याद दिला दूं कि KuKu FM app पर भी तमाम कहानियां आप सुन सकते हैं अपने पसंद की, अपनी मर्जी की, और अलग-अलग फील्ड की अलग-अलग कहानियां हैं उसमें। और crime tak फैमिली के लिए CRIME50 है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप ज़्यादा जानकारी वहाँ से हासिल कर सकते हैं। तो ऐसी बहुत सारी कहानियों में एक कहानी और भी है जिसको आप चाहें तो KuKu FM पर सुनें, और वो है साइनाइड मोहन एंड मलिका, कैसे एक सीरियल किलर की ये पूरी कहानी है। तो ये भी KuKu FM app पर है, तो वहाँ जाएं और जाकर अपने पसंद की आप कहानियाँ सुनें। अब आते हैं आज की कहानी के ऊपर। जब से कहानियों का सिलसिला शुरू किया मैंने, मुझे याद नहीं ऐसे कितने लोगों के एक मेल है जिसमें एक कॉमन चीज़ थी कि पूछा गया था कि कोई ऐसा वाक़या, कोई ऐसा इंसिडेंट हुआ कि किसी को फांसी की सज़ा दी गई, फांसी के तख्ते तक ले जाया गया और फिर वो बच गया। कई लोगों के ये भी सवाल थे कि एक बार किसी को अगर फांसी के तख्ते पर ले जाए और किसी वजह से उसे फांसी ना दी जा सके तो क्या फिर वो उसको बरी कर देते हैं? ऐसे तमाम सवाल थे। आज की कहानी दुनिया की सबसे हैरतअंगेज़ कहानियों में से एक कहानी है, इसलिए कि आज की कहानी जिस शख्स की है, शायद वह इस दुनिया का इकलौता शख्स है और अभी तक पहला जिसे फांसी की सज़ा हुई और तीन-तीन बार उसे फांसी के फंदे पर लटकाया गया, लेकिन उसके बावजूद वो बचा। ये पूरी कहानी क्या है आपके सामने है। बात ये आज से करीब 145-50 कितने साल हो गए होंगे, 1884 की है, 1884 की। इंग्लैंड में एक गांव था, उस गांव में एक बुजुर्ग लेडी रहती थी और बहुत ही अमीर, बड़े परिवार से, बड़े लोगों के साथ उनका उठना बैठना था, लेकिन वो सिंगल थी, उन्होंने शादी की नहीं थी। उनका नाम था एमा एनी काइसे। एमा एनी काइसे एक 55-60 के आसपास उम्र, द ग्लेन, यहाँ वो रहा करती थी और अकेली थी, चूँकि शादी वादी की नहीं थी, तो उनके घर में चार नौकर थे। इनमें से दो बुजुर्ग नौकर थे, सर्वेंट। एक का नाम था एलिजा निक, एक का नाम था जेन, ये दोनों थोड़ी एजेड थे। इसके अलावा उनकी एक कुक थी जिसका नाम था एलिजाबेथ हैरिस, और एलिजाबेथ हैरिस का एक भाई था जिसका नाम था, बल्कि सौतेला भाई, जॉन हेनरी ली। तो ये चार लोग रहा करते थे। जॉन हेनरी ली की कहानी ये थी कि स्कूल ड्रॉप आउट था, स्कूल छोड़ दिया। उसके बाद इसने कहा कि नेवी में काम करेंगे, नेवी के लिए ये गया, कोशिश की लेकिन नौकरी लगी नहीं। फिर बाद में ये कहीं छोटी मोटी नौकरी करने लगा, लेकिन एक बार जिसके यहाँ ये नौकरी करता था उसके ऊपर चोरी का इल्ज़ाम लगा और जॉन ली को जेल भेज दिया गया। जॉन ली जेल चला गया और ये सारी बातें 1879 80 80 की है, अठारह सौ नवासी अस्सी की। जेल में वो रहा और जेल के बाद 1884 में वो जेल से रिहा हुआ और 79 में ये गया था लगभग जेल और 84 में जेल से रिहा हुआ। रिहा होने के बाद ये बाहर आया, चूँकि इसकी बहन एलिजाबेथ हैरिस ऑलरेडी एमा एनी काइसे के यहाँ काम करती थी और वो एक नेक दिल महिला थी। तो जॉन एली का कोई था नहीं, तो उन्होंने जॉन को अपने पास अपने घर पे रख लिया एक मुलाजिम के तौर पर, क्योंकि ऑलरेडी उनकी सिस्टर उसकी काम करती थी, वो उनकी कुक थी, रसोईया थी, खाना बनाती थी। तो अब जॉन जो है, जॉन हेनरी ली, ये काइसे के घर पे काम करने लगा। ठीक ठाक सब कुछ चल रहा था, लेकिन तभी एक तारीख आती है फिफ्टींथ नवंबर 1884, 15 नवंबर अठारह सौ चौरासी। कई महीने गुजर गए थे जॉन ली को काम करते हुए। 15 नवंबर अठारह सौ चौरासी की सुबह सुबह काइसे के घर से धुआँ उठता है, लोग आस पड़ोस के देखते हैं। इस दौरान में कुछ लोग वहां पहुंचते हैं, कुछ पुलिस को फोन करते हैं। पुलिस की टीम आती है, घर के अंदर दाखिल होती है, तो देखती क्या है कि ग्राउंड फ्लोर पे काइसे की लाश पड़ी है और काइसे का गला कटा हुआ था, तेज धार हथियार से काटा गया था, सर पे उनके तीन गहरे जख्म के निशान थे। और उस वक्त उस घर में काइसे की लाश के अलावा एक ही शख्स था और वो था जॉन ली। और जॉन ली को पुलिस ने पूछताछ की तो उसने कहा कि वो सो रहा था, अचानक उसे धुएं की स्मेल आई और उसे लगा घर में आग लग गई है, तो भागा अपनी मालकिन काइसी की तरफ, लेकिन वहां जाकर उसने देखा कि काइसे खूनम खून ज़मीन पर फर्श पर पड़ी हैं। उसने फिर आग बुझाने की भी कोशिश की, लेकिन फिर तब तक पड़ोसी आ गए, फिर पुलिस आ गई। तो ये जॉन ली का बयान था। अब लाश को भेज दिया गया पोस्टमार्टम के लिए। जॉन ली से पुलिस पूछताछ कर चुकी थी। अब इसके बाद पुलिस ने जब बाकी सारे नौकर आए उनसे पूछताछ की तो उस घर में जॉन ली के अलावा तीन और लोग थे जो सर्वेंट के तौर पे काम करते थे, जेन, एलिजा निक और एलिजाबेथ हैरिस। एलिजाबेथ हैरिस उसकी सौतेली बहन थी। तो इन तीनों ने बताया कि पिछली रात वो यहाँ थे नहीं, वो कहीं गए हुए थे। तो उस घर में अकेला जो है जॉन ली था और ओनर जो थी वो थी। फिर पुलिस ने तफ्तीश की तो पता चला कि घर के अंदर कोई फोर्सफुल एंट्री नहीं है, कोई जबरन अंदर घुसा नहीं है, पड़ोसियों ने भी किसी को आते जाते देखा नहीं। फिर पुलिस की नज़र पड़ी जॉन ली के एक हाथ पर, देखा हाथ पे एक कट का निशान है। पुलिस ने उससे पूछा तो उसने कहा कि वो काइसे को बचाने के लिए जब गया तो धुआं कमरे के अंदर भरा हुआ था, तो उसने एक कांच की खिड़की जो है वो तोड़ी, उसकी वजह से चोट लग गई।
लेकिन ये सारी चीज़ें पुलिस को एक तरह से ली के ऊपर शक पैदा करवा रही थी और पुलिस का ये मानना था कि घर के अंदर कोई आया नहीं, बाहर से और कोई था नहीं, इकलौता यही है और एक लाश पड़ी है, हाथ पे कट का निशान है, हो सकता है इसी ने कत्ल किया और उसी दौरान में ये जख्म के निशान भी आए। <coughs> पुलिस ने अगले ही दिन जॉन ली को गिरफ्तार कर लिया अपने ही ओनर के कत्ल करने के इल्ज़ाम में। जॉन ली लगातार कहता रहा कि मैं बेकसूर हूँ, मैंने कत्ल नहीं किया। लेकिन पुलिस का कहना था कि इस घर में कोई और नहीं था, बाकी नौकर भी नहीं थे और तुम्हारे ऊपर जख्म के निशान भी है। तो पुलिस अब 16 नवंबर अठारह सौ चौरासी को, यानी कि कत्ल के अगले ही दिन, ली को गिरफ्तार करके ले जाती है। अच्छा, उस ज़माने में, उस दौर में एक कानून था कि अगर किसी के ऊपर कोई चार्ज लगता है तो उसको अपने आप को डिफेंड करने का मौका नहीं मिलता, जैसे आजकल है कि आप साबित कर सकते हैं कि आप कसूरवार हैं या नहीं हैं। अब पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया और गिरफ्तार करने के बाद अब पुलिस मामले की तफ्तीश करती है और तफ्तीश करने के बाद अब केस यानी कि मुकदमा को की तैयारी करती है। मुकदमे की तैयारी होती है और पहला ट्रायल शुरू होता है फर्स्ट फरवरी 1885, मतलब 15 नवंबर को कत्ल हुआ, चार महीने के अंदर अंदर ट्रायल शुरू हो गया। पहली फरवरी 1885 को ट्रायल शुरू हुआ और ये मुकदमा सिर्फ चार दिन चला, ओनली फोर डेज। इस मुकदमे के दौरान बाकी तमाम नौकरों के, पड़ोसियों के बयान हुए। एक बयान ऐसा था जिसने शायद अदालत का रुख साफ कर दिया और वो बयान किसी और का नहीं बल्कि जॉन ली की अपनी सौतेली बहन का था, जो एलिजाबेथ हैरिस। उसने अदालत में यह बयान दिया जज के सामने कि एक बार उसने अपनी कानों से सुना था कि उसका भाई जॉन ली ये कह रहा था कि एक दिन वो इस घर को आग लगा देगा और काइसी को भी मार देगा उसी आग में। तो जज ने पूछा कि उसने ऐसा क्यों कहा? तो उसने कहा कि उसकी, उसका तनख्वाह जो है वो थोड़ा सा कम कर दिया था, काट लिया था काइसे ने, और उसकी सैलरी कम कर दी थी, कटौती की, इस वजह से वो गुस्से में था। अब ये बयान ऊपर से कोई और मिला नहीं कि घर के अंदर मौजूद हो। सिर्फ चार दिन के अंदर अंदर अदालत ने अपना फैसला सुनाया और जॉन ली को सजाए मौत दे दी। कहा कि इसको फांसी पर लटका दिया जाए। उस वक्त ब्रिटेन में, इंग्लैंड में सजाए मौत जो है वो फांसी का फंदा जो है गले में डालकर ही दी जाती थी। तो सिर्फ चार दिन, फर्स्ट फरवरी को मुकदमे की ट्रायल शुरू हुआ और फिफ्थ फेब, पाँच फरवरी अट्ठारह सौ पचासी को अदालत का फैसला आया, जॉन ली को फांसी की सज़ा दी गई। हालाँकि जॉन ली लगातार अदालत में कहता रहा, जज के सामने बार बार कहता रहा कि मुझे गॉड पर पूरा भरोसा है और गॉड जानता है कि मैंने क्या किया है, मैं बेकसूर हूँ। ये लगातार वो कहता रहा पूरे ट्रायल के दौरान। लेकिन उस वक्त चूँकि वो डिफेंड कर नहीं सकता था, कानून ऐसा था नहीं।
दूसरा, बहुत सारी चीज़ें थी जिसकी वजह से भी शायद जॉन ली अपने आप को बेगुनाह साबित नहीं कर सकता था। उस वक्त ना फॉरेंसिक साइंस इतना तरक्की किया था। 1935 से पहले कोई फॉरेंसिक लैब ही नहीं था इंग्लैंड में, और ये 1885 की बात है। इवन फिंगरप्रिंट्स के ज़रिए कि अगर घर में कत्ल, लाश, ये सारी चीज़ें, उंगलियों के निशान मौका वारदात से मिले, वो 1902 में पहली बार वहाँ आया। तो 1935 में पहली बार फॉरेंसिक लैब, 1902 में पहली बार फिंगरप्रिंट्स, और ये इंसिडेंट 1885 का। तो ये सारी चीज़ें भी जॉन ली के ख़िलाफ़ गई और वो अपने आप को बेगुनाह साबित नहीं कर पाया। इसके बाद अदालत का फैसला आया और आखिरकार उसकी फांसी की तारीख तय की गई। तारीख थी ट्वेंटी थर्ड फैब, तेईस फरवरी अट्ठारह सौ पचासी। तेईस फरवरी अट्ठारह सौ पचासी को सुबह फांसी का वक्त मुकर्रर किया गया और ये कहा गया कि उसी दिन उसको फांसी दी जाएगी। मतलब सज़ाए मौत के ठीक 18 दिन के बाद जॉन ली को फांसी देने की तैयारी शुरू कर दी गई। अब इस दौरान में इधर ये हुआ कि फांसी की तारीख तय की गई, अभी 18 दिन बाकी है। तभी पता चलता है कि जो उसकी सौतेली बहन है एलिजाबेथ, वो प्रेग्नेंट है और कम उम्र थी, और उस ज़माने में अमेरिका, वो इंग्लैंड में बिना शादी के और इस तरीके से गर्भवती होना उसको बहुत बड़ा एक पाप और गुनाह माना जाता था। तो उसको लेकर वहाँ की सोसाइटी बहुत सख्त थी। अब अचानक पता चला कि एलिजाबेथ प्रेग्नेंट है। अब एलिजाबेथ प्रेग्नेंट है तो उसका इस केस से क्या ताल्लुक, और एलिजाबेथ किससे प्रेग्नेंट हुई? तो फिर धीरे-धीरे जब जांच की गई तो पता चला कि जॉन ली का जो वकील था, जो उसका केस लड़ रहा था उसके डिफेंस में, एलिजाबेथ के साथ उस वकील का, उस बैरिस्टर का रिश्ता था, और अक्सर वो वकील उसके घर भी आया करता था मिस काइसे के। और ये भी थी कि 15 नवंबर को जब ये कत्ल हुआ, उससे पहले 14 नवंबर की रात भी वो उस घर में आया था। अब एक गर्भवती होना, एक तीसरे शख्स का एक रात पहले घर आना, उसी शख्स का ये कहना कि मैं इसका मुकदमा लड़ूंगा और फिर उसको फांसी की सज़ा हो जानी, तो क्या इस कत्ल में एलिजाबेथ हैरिस के उस गुप्त जो बॉयफ्रेंड है जिसकी वजह से वो प्रेग्नेंट हुई, कहीं उसका हाथ तो नहीं था? उसका नाम टेम्पलर था। लेकिन इस बारे में कभी इन्वेस्टिगेशन या जांच हुई ही नहीं। इधर फांसी की सज़ा हो गई और अब तारीख भी तय हो गई 23 फरवरी 1885, सुबह को फांसी दी जानी थी।
अब एग्जिटर जेल, ये इंग्लैंड में ही है, एग्जिटर जेल में ही बंद था जॉन ली और वहीं पर 23 फरवरी की सुबह फांसी की तैयारी की गई। उस वक्त पूरे इंग्लैंड में एक जल्लाद था जो बहुत ही फेमस था, उसका नाम था जेम्स बैरी। जैसे अपने यहाँ आपने देखा होगा अभी कल्लू जल्लाद और ये सारे। तो जेम्स बैरी ने कई लोगों को फांसी के तख्ते पर फांसी का फंदा पहनाया और लीवर खींचा, तख्ता खींचा और फांसी की सज़ा को कंप्लीट किया। जेम्स बेरी को एक होनहार, अपने पेशे का माहिर और एक अच्छा जल्लाद माना जाता था। <coughs> जॉन ली को फांसी देने की जिम्मेदारी जेम्स बेरी को सौंपी गई। तेईस फरवरी की सुबह तय वक्त पर फांसी घर में जॉन ली को लाया गया। प्रेयर हुई। उसके बाद उस तख्ते के पास, उससे पहले उसके हाथ और पैर बांध दिए गए थे, तख्ते पर चढ़ाया गया। तख्ते पर चढ़ाने के बाद चेहरा ढका गया, वैसे ही जैसे अपने इंडिया में जैसे लास्ट आपको निर्भया का बताया। सब कुछ होने के बाद अब घड़ी की तरफ देखा गया और मजिस्ट्रेट का इशारा होना बाकी था। तय वक्त पर मजिस्ट्रेट ने इशारा दिया। जेम्स बैरी ने लीवर खींचा। लीवर खींचने के बाद तख्ता हटना था, पैर को नीचे जाना था और पूरे बॉडी को हवा में झूलना था ताकि फंदा कस जाए और उसकी सांसें रुक जाए। मजिस्ट्रेट के इशारे पर जॉन बेरी ने लीवर खींचा, तख्ता नहीं हटा। तख्ता अपनी जगह कायम और जॉन ली के पैर उसी लकड़ी के तख्ते पर कायम। अब जॉन बेरी के साथ ये पहली बार हुआ। उसे लगा कि ये क्या हुआ है। उसने दोबारा लीवर खींचा, फिर तख्ता नहीं खुला। अब वो क्या करे? इस सारी चीज़ों को देखकर वो परेशान हो गया। सामने वाले ही परेशान लगा कि कुछ टेक्निकल फॉल्ट है। लेकिन कई बार लीवर खींचने के बाद भी जब तख्ता नहीं खुला तो जॉन बेरी ने लीवर से अपना हाथ हटाया। इसके बाद सामने जेलर मजिस्ट्रेट को देखा। फिर यह तय हुआ कि जॉन ली को पहले हटाओ यहाँ से। उसके गले से फंदा वापस निकाला गया और उसको उस लकड़ी के तख्ते से किनारे ले जाया गया, फर्श पर खड़ा किया गया। अब मजिस्ट्रेट ने जॉन बेरी जल्लाद से कहा कि आप दोबारा देखो कि तख्ता क्यों नहीं खुल रहा है। अच्छा, हर फांसी से पहले ट्रायल होता है, ये भी आपको बताया था मैंने। तो उसमें बाकायदा जिस शख्स को फांसी देनी है उसके कद, काठी, वज़न के हिसाब से एक डमी, एक पुतला तैयार किया जाता है और उसको फिर वैसी फांसी दी जाती है, चेक करने के लिए कि सब कुछ बैलेंस, वज़न, रस्सी का फंदा टूटेगा तो नहीं। जॉन ली की फांसी से पहले भी ऐसे ट्रायल हो चुके थे और वो डमी मौजूद था। अब वहाँ पे अफरा तफरी हो गई कि ये क्या हुआ, लकड़ी का तख्ता है, हट नहीं रहा लीवर खींचने पर भी। फ़ौरन उस डमी को मंगाया गया और जॉन ली वहीं खड़ा हुआ है। उसके चेहरे से अब भी नकाब नहीं हटाया गया है, चेहरे पे अब भी उसके नकाब है, हाथ पैर बंधे हुए हैं।
उस डमी को बुलाया गया जो कि जॉन ली के ही कद काठी और वजन के बराबर का था। उस पुतले को अब उस लकड़ी के तख्ते पर खड़ा किया गया, गले में रस्सी का फंदा डाला गया। जॉन बेरी अपनी जगह पर गया, उसने लीवर खींचा, तख्ता खुल गया, पुतला हवा में झूल रहा है। देखकर वहां खड़े तमाम लोगों को एक राहत भरी सांस ली कि चलो ठीक हो गया। इसके बाद इस पुतले को हटाया गया, वापस जॉन ली को फिर तख्ते पर खड़ा किया गया, फिर उसके गले में फंदा डाला गया। जॉन बेरी ने फिर ऊपर वाले का नाम लेकर लीवर खींचा, फिर तख्ता नहीं खुला। कुछ मिनट पहले डमी से वो तख्ता खुल गया था, लेकिन जब जिसको फांसी देनी थी वो खड़ा हुआ, तख्ता नहीं खुला। अब जॉन बेरी फिर परेशान, वो लीवर खींचता रहा, तख्ता खुला नहीं। छह मिनट निकल गए इस पहली कोशिश में, सिक्स मिनट्स। सिक्स मिनट के बाद जब ये लगा कि नहीं होगा, दोबारा उसको हटाया गया, जॉन ली को वहां से तख्ते से। दोबारा हटाने के बाद फिर लीवर चेक हुआ, तख्ता चेक हुआ, फिर डमी को लाया गया, डमी को फांसी का फंदा डाला गया गले में, फिर से लीवर खींचा गया, तख्ता खुल गया। ये दूसरी बार हुआ था। जब दूसरी बार तख्ता खुला, डमी को हटाया गया, जॉन ली को फिर वापस फांसी के उस तख्ते पे खड़ा किया गया, फिर से लीवर खींचा जॉन बेरी ने, फिर तख्ता नहीं खुला। दो बार दस मिनट के अंदर जॉन ली को फांसी के तख्ते पर चढ़ाया जा चुका था और दोनों बार नाकाम, तख्ता खुल ही नहीं रहा है। अब सारे परेशान। इसके बाद अब उनके साथ आखिरी कोशिश थी। फांसी के तख्ते के इर्द गिर्द मौजूद हर अफसर, पुलिस वाला, मैजिस्ट्रेट और यहां तक के जल्लाद जेम्स बेरी परेशान। इंग्लैंड के इतिहास में इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था। एक शख्स को 10 मिनट के अंदर दो बार फांसी के तख्ते पर चढ़ाया गया, दोनों बार ही तख्ता नहीं खुला और वो बच गया। और उसकी हालत यह है उधर जॉन ली की कि वो हर बार कांप रहा है, उसके पैर कांप रहे हैं, पर चेहरे के ऊपर काला कपड़ा डला हुआ है, वो देख भी नहीं पा रहा है। और फांसी के तख्ते के इर्द गिर्द आप बा-, बातचीत में कुछ नहीं करते, इशारों में बात होती है, उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन उसे लग रहा है कि कुछ तो गड़बड़ है। अब 10 मिनट दो कोशिश नाकाम, अब लास्ट चांस बचा था। इंग्लैंड के कानून के हिसाब से अगर कोई टेक्निकल फॉल्ट या कुछ ऐसी चीज़ें आती हैं तो आप 3 कोशिश कर सकते हैं, चौथी कोशिश की इजाज़त नहीं है। अब तीसरी और आखिरी कोशिश, आखिरी चांस, जॉन ली की ज़िंदगी और मौत का फैसला इस तीसरी कोशिश में होना था।
जॉन ली को फिर वापस खड़ा किया गया, फिर उस डमी को बुलाया गया, उस डमी को लाया गया, उसके गले में फांसी का फंदा डाला गया, तख्ते पर खड़ा किया गया। जेम्स बेरी ने सब कुछ जांचा, लीवर चेक किया, तख्ता चेक किया। इसके बाद फिर उसने लीवर खींचा, तख्ता खुल गया, डमी नीचे। तीन बार डमी के साथ लीवर खींचा गया, तीनों बार तख्ता खुल गया, लेकिन दो बार जॉन ली के साथ लीवर खींचा गया, तख्ता खुला नहीं। अब तीसरी कोशिश, तीसरा ट्रायल कामयाब हो चुका था, डमी के साथ तख्ता खुल चुका था। इसके बाद एक बार फिर से सब कुछ चेक किया गया, फिर इशारा हुआ। अब वापस जॉन ली को उस फांसी के तख्ते पर तीसरी बार खड़ा किया गया। ये पंद्रहवां मिनट था इस पूरे मौत के खेल का। तीसरी बार खड़ा किया गया। तीसरी बार बहुत ही कायदे से हर एक चीज़ की बारीकी से देखने के बाद फिर इशारा होता है मैजिस्ट्रेट का। जेम्स बेरी धड़कते दिलों के साथ तीसरी बार लीवर खींचता है इस उम्मीद में कि अब तक जो कभी नहीं हुआ इस बार भी ना हो और ये फांसी कामयाब तरीके से अंजाम तक पहुंचे। लीवर खींचता है, तीसरी बार भी तख्ता नहीं खुलता। जॉन ली उसी तख्ते पर खड़ा है, दोनों हाथ पीछे की तरफ बंधे, दोनों पैर एक दूसरे से लगाकर बंधे हुए रस्सी से, और वो तख्ते के ऊपर है। तीन अटेम्प्ट हो चुका था, कानून ने जितनी इजाज़त दी वो तीनों पूरा हो चुका था। अब चौथी कोशिश नहीं कर सकते थे क्योंकि इंग्लैंड का कानून इसकी इजाज़त नहीं देता था। मजिस्ट्रेट ने इशारा किया इस फांसी की कार्रवाई को रोक दिया जाए। इसके बाद जॉन ली के चेहरे से काला नकाब हटाया जाता है, दोनों हाथ खोले जाते हैं, पैर खोले जाते हैं और वो हैरान परेशान कि हो क्या रहा है। इसके बाद उसे पता चलता है कि वो तीन बार मौत के कितने करीब से वापस आया और तीनों बार तख्ता हटा नहीं। फिर उसे वहाँ से निकाल कर उसी जेल में जिस सेल में वो बंद था उस सेल में रख दिया जाता है। एक इंक्वायरी का ऑर्डर होता है, वो सारी चीज़ों की फिर से चेकिंग होती है। जेम्स बेरी की साख पर भी बट्टा लगा था, इंग्लैंड का सबसे कामयाब जल्लाद। जब सारी चीज़ें होती हैं तो ऐसी कोई भी एक फॉल्ट नहीं निकलता कि तख्ता क्यों नहीं खुला। और हैरानी की बात यह थी कि जब जब जॉन ली के ही कद काठी और वज़न के बराबर के डमी को उसके ऊपर रखा गया, तख्ता खुल गया लीवर खींचते ही। लेकिन जब खुद जॉन ली खड़ा होता तो तख्ता नहीं खुलता। इंक्वायरी हुई, उसमें कोई फॉल्ट ना जल्लाद का निकला ना बाकी चीज़ों का। लेकिन जेम्स हैरी को ये नाकामी इतनी बुरी लगी कि उन्होंने अगले ही दिन इस जल्लाद के पेशे से हमेशा हमेशा के लिए अपने आप को दूर कर लिया। उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया, वो एक सरकारी मुलाजिम थे और उन्होंने कहा कि अब वो किसी को फांसी नहीं देंगे। इस्तीफ़ा देने के बाद उस रस्सी को, जिस रस्सी को फंदा बनाकर जॉन ली के गले में डाला गया था, जेम्स अपने साथ ले गए, एक यादगार के तौर पर। हालाँकि फिर बाद में उस रस्सी को एक नीलामी में बिका और नीलामी में जब वो रस्सी बिकी, उसके बाद उस रस्सी को खरीद कर वहाँ एक लिटिल डीन जेल है, वहाँ नुमाइश के लिए रख दी गई। अब इधर जॉन ली वापस जेल आ गया। पूरी एक रिपोर्ट अथॉरिटी और सरकार तक पहुँची। जब ये सारी बातें पता चली तो फिर ये भी बहस हुई कि अब क्या किया जाए, क्योंकि एक शख्स तीन बार मर चुका था जबकि उसे एक बार मारना था उसके जुर्म के लिए, क्योंकि सजाए मौत सिर्फ एक बार दी जा सकती है। तो बहस ये हुई कि उसे तीन बार जब फांसी के तख्ते पर खड़ा किया गया तो हर बार वो मर रहा था, हर बार वो कांप रहा था, हर बार उसे लग रहा था कि अब सांसों की डोर टूटी कि तब टूटी। तो एक तो उसके साथ ये गलत हुआ, एक फांसी की सजा तीन बार उसे दी गई, लेकिन वो फिर भी नहीं मरा। तो अब क्या किया जाए? मामला फिर इंग्लैंड की क्वीन विक्टोरिया तक पहुंचा और क्वीन विक्टोरिया ने जॉन ली की सजाए मौत को माफ़ करके उसकी सज़ा को उम्र कैद में तब्दील कर दिया। उन्होंने कहा कि शायद इसकी किस्मत में मौत नहीं है, इसलिए इसको उम्र कैद में बदल देते हैं। अब उसकी सज़ा उम्र कैद में बदल दी गई। उम्र कैद में वो उसी जेल में रहा जॉन ली, और करीब तिरपन साल की जब उसकी उम्र हुई तो फिर 8 दिसंबर 1907, 8 दिसंबर 1907 को 22 साल के बाद जॉन ली एक्सिटर जेल से रिहा हो गया। 22 साल उसने को टोटल जेल में काटे। 1907 में वो रिहा हो गया, तब उसकी उम्र थी 53 इयर्स। रिहा होने के बाद जब वो बाहर आया तो कहते हैं कि वो एक मशहूर हस्ती बन चुका था, क्योंकि हर तरफ कई इसकी कहानी मशहूर हो चुकी थी कि एक शख्स था जिसे फांसी के तख्ते पर चढ़ाया गया और तीन तीन बार वो बच गया, और ये दुनिया का पहला शख्स है। बाद में उसने अपनी किताब भी लिखी और फिर धीरे धीरे कहते हैं कि वो इंग्लैंड से गुमनामी की ज़िंदगी जीते हुए गायब हो गया। इसके बाद जॉन ली कहाँ गया किसी को मालूम नहीं, लेकिन फिर जॉन ली के बारे में कुछ लोग खोज करते हैं और आखिरकार खोज के बाद ये पता चलता है कि जॉन ली ब्रिटेन से निकलकर अमेरिका चला गया था। तो खबर ही आई कि वो अमेरिका चला गया। इसके बाद उसकी कहानी के पीछे बहुत सारे जर्नलिस्ट, बहुत सारे लोग पड़े। फिर उसके ऊपर एक किताब लिखी गई और उस किताब का नाम था जो लिखी गई The Man They Could Not Hang, और इसी नाम से जॉन ली मशहूर हो गया। इस किताब के लिखने वालों ने जैन जॉन ली के बारे में तमाम खोजबीन की और आखिर में उन्हें कामयाबी मिली। 2009 में अमेरिका के फॉरेस्ट होम सिमेट्री में, जो मिलवॉकी में है, वहां एक कब्र मिली और उस कब्र के ऊपर एक नाम लिखा था, जेम्स ली। जॉन ली अब जेम्स ली बन चुका था और जेम्स ली के नाम पर ही वो अमेरिका में रह रहा था। करीब 80 साल की उम्र थी जब उसकी मौत हुई और कहते हैं कि 1945 में जेम्स ली की मौत हुई थी, तो अमेरिका जाकर उसकी मौत हुई। अब इस जेम्स ली या जॉन ली की पूरी कहानी को लेकर बहुत सारी बातें हुई। किसी ने कहा कि यह चमत्कार था। खुद जॉन ली जब बाहर आया तब उसने खुद एक किताब लिखी और उसने कहा कि जब वो चार दिन का ट्रायल चल रहा था और वो कोर्ट के अंदर था तो जज लगातार जब पूछ रहा था तब वो सिर्फ एक बात कहता था और हमेशा काम एंड कूल रहता था, उसे कभी कोई बदहवासी या घबराहट नहीं हुई। बोला पता नहीं मेरे अंदर कहाँ से ये कॉन्फिडेंस था कि जैसे कोई है ताकत जो मुझसे कुछ कह रही है। तो सिर्फ एक लाइन कहता था कि मुझे मेरे गॉड पर भरोसा है और मेरा गॉड जानता है कि मैं बेकसूर हूँ। यही लाइन वो आखिरी तक कहता रहा। और क्या पता जो तीन फांसी की कोशिश हुई उसके साथ, उसके गॉड ने ही उसकी मदद की हो, क्योंकि डमी में तो तख्ता खुल रहा था लेकिन जॉन पे तख्ता नहीं खुल रहा था। तो ये है दुनिया की अब तक की सबसे अजीब कहानी, मैंने जो शुरू में आपसे कहा। और ये वो कहानी जिसमें एक शख्स को तीन बार फांसी देने की कोशिश की, तीनों बार बच गया और फिर उसकी उस फांसी की सज़ा को ही ख़त्म करके उसे उम्र कैद की सज़ा दी गई, फिर वो बाहर आया। तो ये कहानी ये थी। अब कहानी ख़त्म करूं उससे पहले वही अपना सिलसिला। आज मोहम्मद हासिम हाशिम, इनका जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे हाशिम, और ये सऊदी अरब से हैं। इसके अलावा आनंद सिंह राजपूत, इनका भी बर्थडे है, तो हैप्पी बर्थडे आनंद। साथ ही प्रिया दुबे जी का भी आज जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे प्रिया। और नरेंद्र ने भेजा है। कमल वर्मा, इनका भी आज बर्थडे है, हैप्पी बर्थडे कमल, बल्कि कोमल वर्मा जी, तो कोमल हैप्पी बर्थडे और ऑल द बेस्ट फ्यूचर के लिए। सोनी, इनका भी आज जन्मदिन है, हैप्पी बर्थडे सोनी। और सनी ने भेजा उन्नाव से। इसके अलावा आदित्य कुमार बेतिया से हैं और इनका बर्थडे सेवनटीन का था, तो हैप्पी बिलेटेड बर्थडे आदित्य। साथ ही शिवानी कुमारी का भी जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे शिवानी। और हरि किशोर पूर्णिया से उन्होंने भेजा है। इसके अलावा प्रियंका गुप्ता घोष, इन्होंने एक सवाल किया है कि आप हमेशा ऐसी सारी कहानियां सुनाते हैं, तो क्या कभी किसी जर्नलिस्ट के साथ भी कोई क्राइम हुआ या किसी जर्नलिस्ट ने कोई क्राइम किया? तो बिल्कुल प्रियंका, ऐसी बहुत सारी हैं जो जर्नलिस्ट के साथ जो क्राइम हुआ। आपको याद होगा एक शिवानी इंडियन एक्सप्रेस में थी जिनका मर्डर हुआ था, एक आईजी प्रिजन जेल, वो उसकी जुर्म में, कत्ल के जुर्म में जेल भी गए। इसके अलावा शुएब इलियासी पर अपनी ही वाइफ के कत्ल का इल्ज़ाम लगा, जेल भी जाना पड़ा, बल्कि एक कोर्ट ने तो उम्र कैद की सज़ा सुना दी, फिर बरी भी। तो इसके अलावा बहुत सारे ऐसे जर्नलिस्ट हैं जिनके साथ हुआ, और कई जर्नलिस्ट ऐसे भी हैं जिन्होंने खुद क्राइम किया, वो भी जेल गए। तो जर्नलिस्ट भी वैसे आम, जैसे आप सब इंसान हैं वैसे हम सब भी इंसान हैं। तो इंसान का मतलब यही होता है कि वो भी गलती कर सकता है।
तो कोई आसमान से टपका हुआ तो होता नहीं है। इसके अलावा अनुज जैन हैं और <clears throat> इन्होंने पूछा, हाँ, राजू श्रीवास्तव की तबीयत अब कैसी है? कॉमेडियन राजू श्रीवास्तव मेरे बड़े अच्छे दोस्त भी हैं और मैंने हालांकि उनको मैसेज भी किया, उम्मीद यही थी कि उनका रिप्लाई आएगा, लेकिन चूँकि आईसीयू में है, फ़ोन वोन अभी वहाँ पे वो है नहीं, लेकिन हम सब की यही दुआ है क्योंकि वो करोड़ों लोगों को हमेशा हंसाते हैं, बड़े ज़िंदा दिल इंसान है, बहुत अच्छे इंसान हैं, बहुत डाउन टू अर्थ है। कई बार मुझे मिलने का मौका मिला, हमारी बात भी होती है, लास्ट अभी व्हाट्सएप पे भी बात हुई थी। तो अभी अब डॉक्टरों का कहना है कि स्टेबल हैं, ठीक है, और हम सबकी यही दुआ है कि वो जल्द से जल्द बाहर आए और फिर हम सबको उसी तरह हंसाएं। इसके अलावा नरेंद्र ओसू हैं, थैंक यू सो मच आपके मेल के लिए। अरुण गुप्ता जी हैं, एक कहानी की फरमाइश की है। मोहम्मद शाहनवाज हैं, इसके अलावा अरबाज कुरैशी हैं दिल्ली से, thank you so much. Rajesh Puranik हैं पुणे से, और एक थैंक यू सो मच. और साथ ही बहुत सारे लोगों ने लिखा कि एक आपका अपना भी कोई अलग से क्राइम चैनल है, तो ऐसा कोई नहीं है, बस एक ही है जहाँ पे आप सुनते हैं। लेकिन हाँ, कई लोगों ने कहा तो मैंने पहले भी कहा था, तो और कोई क्राइम चैनल नहीं है जहाँ पे मैं बैठ के कहानी सुनाता हूँ। वैसे भी इतना टाइम कहाँ, यहीं से फुर्सत मिले तो। तरुण सिंह हैं और उत्तराखंड से, thank you so much. Pratyush Ranjan ji एक कहानी की फरमाइश की है, भीम रौतेला जी ने भी एक कहानी की फरमाइश की है, विनय शर्मा जी ने भी एक कहानी की फरमाइश की है, साथ ही संजय बगाडे हैं, thank you so much. Advocate Krishna Kumar Shukla ji Jabalpur से, थैंक यू सो मच आपके मेल के लिए। और सुशांत एक कहानी की फरमाइश की है। तो बारी बारी से आप सभी की फरमाइश भी जल्दी पूरी होगी। फिलहाल आज कहानी में इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी कल रात नौ बजे किसी नई कहानी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you very much.